जैसा कि होली आने वाली है और होली के दिनों में किसी के यहाँ kanji Vada ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी डिश होती है और ये राजस्थान की फेमस डिश है। राजस्थान में ये बहुत ज़्यादा बनाई जाती है। इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और ये टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी रहती है। और इसका जो कांजी रहता है, मतलब कि जो इसका पानी होता है, वो डाइजेशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इसीलिए आप भी एक बार ये रेसिपी ज़रूर बनाएँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं kanji Vada. तो सबसे पहले हम करेंगे बड़े के लिए तैयारी। तो यहाँ पर मैंने एक कप मूंग की दाल ली है और आधा कप उड़द की दाल भी मैंने यहाँ पर ले ली है। आप चाहें तो सिर्फ मूंग की दाल से ही ये बड़े बना सकते हैं, लेकिन आज मैं दोनों दालों को मिक्स करके ये बड़े बना रही हूँ। सबसे पहले एक बाउल लेंगे, बाउल में मूंग की दाल और उड़द की दाल दोनों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जितनी दाल हमने गलाई है इसमें लगभग 25 बड़े बन के तैयार हो जाते हैं। तो आप क्वांटिटी आपके हिसाब से देख सकते हैं कि आप कितने लोगों के लिए बड़े बनाना चाहते हैं। दाल को हमें दो से तीन पानी से अच्छे से धोना है और दाल को हाथ से अच्छे से मसल कर धोएँ, क्योंकि कई बार दाल में बाहर से बहुत सारे केमिकल लगे हुए आते हैं। तो देखिए मैंने दो से तीन पानी से अच्छे से दाल धो ली है। अब हमें लगभग चार से पाँच घंटे के लिए इस दाल को पानी में भिगो कर रखना है। और अगर आप जल्दी बड़े बनाना चाहते हैं तो गर्म पानी में दाल को भिगोएँ तो आप दो घंटे बाद ही बड़े बना सकते हैं। और इधर मैंने एक लीटर पानी को गैस पर एक भगोने में तेज गर्म कर लिया है। ये हम कांजी के लिए बना रहे हैं, तो इसको हम गर्म करके अलग रख देंगे। अब हम थोड़ा सा मसाला तैयार करेंगे कांजी में डालने के लिए। तो इधर मैंने एक कढ़ाई गैस पर गर्म होने के लिए रख दी है। साथ ही में मैंने यहाँ पर ली है टू टेबल स्पून पीली सरसों। ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगी। इसकी जगह पर जो अचार की राई आती है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही में एक टेबल स्पून मैंने यहाँ पर ली है काली वाली राई, ये तो सबके घरों में होती ही है। साथ ही में हम इसमें वन टीस्पून अजवाइन भी डाल देंगे। अजवाइन इसमें डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा काम करती है। चार खड़ी लाल मिर्च भी हम इसमें डाल देंगे। अब हमें स्लो गैस पर इन सब मसालों को अच्छे से सेकना है और इन मसालों को सेकते वक्त ध्यान रखें कि इन्हें कंटिन्यू चलाते रहें, नहीं तो ये कहीं से बहुत ज़्यादा लाल हो जाएँगे और कहीं से कच्चे रह जाएँगे। और याद रहे, जब इसमें राई चटकने लगे, राई उछलने लगे ऊपर, तब हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि राई कैसे ऊपर उछल रही है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद भी हम इनको चलाते रहेंगे क्योंकि अभी हमारी कढ़ाई तेज गर्म है। अब हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ टी स्पून हींग और साथ ही में वन फिफ्थ टी स्पून हल्दी भी हम इसमें डाल देंगे। हल्दी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और याद रहे हल्दी और हींग हमें मसाले सिक जाने के बाद ही डालना है, नहीं तो हींग और हल्दी दोनों जल जाते हैं। तो देखिए हमारा मसाला सिककर तैयार हो गया है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब मसाला अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब हमें मिक्सी में इसको ग्राइंड करना है। तो चलिए मसाले को ग्राइंड कर लेते हैं और मसाले को हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, हमें इसे थोड़ा सा दरदरा रखना है। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि हमारा मसाला बिल्कुल बारीक नहीं हुआ है, हल्का हल्का दरदरा है।
अगर ये मसाला आपका हल्का हल्का दरदरा रहेगा तो ही इसका पानी में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और इधर देखिए हमने जो पानी गर्म किया था उसमें मैंने हाफ़ टी स्पून काला नमक डाला है और हाफ़ टी स्पून ही हम इसमें सफ़ेद नमक भी डाल देंगे। सफ़ेद नमक की जगह आप सेंधा नमक का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमने जो मसाला तैयार किया था ग्राइंड करके थोड़ा थोड़ा करके वो मसाला भी हम इस पानी में मिलाएँगे। काला नमक और नमक का टेस्ट आपके स्वाद के अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए, मैं थोड़ा थोड़ा करके मसाला पानी में मिला रही हूँ और पानी को अच्छे से चलाते रहेंगे। ये जो प्रोसेस मैं आपको बता रही हूँ, ये मैंने कल किया था क्योंकि हमें पानी एक दिन पहले ही बना के रखना है। इस पानी को बनने में लगभग दो से तीन दिन भी लग जाते हैं और गर्मी ज़्यादा रहे तो ये पानी एक ही दिन में बन के तैयार हो जाता है। लेकिन आप कितना भी जल्दी पानी को बनाएँगे, आपको कम से कम 24 घंटे इस पानी को रखना ही पड़ेगा, तभी राई की खटास पानी में आएगी। तो देखिए, इतना मसाला मैंने अभी बचा लिया है। अगर आपके पास में मसाला बच जाता है तो आप इस मसाले को किसी भी अचार में या फिर हरी मिर्ची का अचार डालकर भी यूज़ कर सकते हैं। पानी को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब एक कॉटन का कपड़ा लेंगे मोटा, उससे पानी को ढक देंगे और इसके ऊपर आप या तो रबड़ से इसको टाइट कर दें और या फिर एक प्लेट से इसको ढककर आपको ये पानी को धूप में रखना है। तो देखिए इधर हमारी दाल भी अच्छे से गल चुकी है। दाल को रखे हुए लगभग पाँच से छः घंटे हो चुके हैं और हमारी दाल अच्छे से फूल चुकी है। अब हमें इस दाल का एक पेस्ट बनाना है, लेकिन पेस्ट बनाने के पहले इसका हम पूरा पानी निकाल देंगे। जितना ज़्यादा हो सके आपको ये पूरा पानी निकाल देना है। हम जितनी ज़्यादा ड्राई दाल पीसेंगे ना, हमारे बड़े उतने ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे। तो देखिए मैं दाल का पानी निकाल रही हूँ और याद रहे, अगर आप ये बड़े गर्मी में बना रहे हैं तो सिर्फ चार घंटे ही दाल को भिगो कर रखें और ठंड में अगर आप बना रहे हैं तो आप रात में भी दाल को भिगो कर रख सकते हैं और सुबह इसके बड़े बना सकते हैं। तो देखिए मैंने दाल का पूरा पानी निकाल दिया है। अब हमें इस दाल को मिक्सी में ग्राइंड करना है, जिसके लिए पूरी दाल हम मिक्सी में डाल लेंगे। तो देखिए मैंने पूरी दाल मिक्सी में डाल ली है। अब हम इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे, जिससे कि दाल को पीसने में ईजी रहे, नहीं तो सूखी दाल कई बार पिसती नहीं है। और साथ ही में मैंने यहाँ पर तीन हरी मिर्ची और एक से डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा भी इसमें डाल दिया है। अदरक और हरी मिर्ची आप दाल में ज़रूर डालें। अदरक और हरी मिर्ची से बड़ों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और आप बड़ों में अगर लहसुन भी पसंद करते हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। और मैंने देखिए दाल को पूरी तरह से ग्राइंड कर लिया है और हमारा दाल का पेस्ट बनके तैयार हो गया है। दाल के पेस्ट को एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे और अब हमें इस दाल को फेंटना है। दाल के पेस्ट को स्पैचुला से या फिर स्पून से मिक्स करके उसके बाद हम इसे हाथ से ही फेंटेंगे। और आप दाल जितनी ज़्यादा फेंटेंगे ना, आपके बड़े उतने ही ज़्यादा टेस्टी और सॉफ्ट बनेंगे। तो इसीलिए हमें इस दाल को लगभग पाँच मिनट के लिए फेंटना है, जब तक कि ये रुई जैसी हल्की ना हो जाए। जब दाल थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए और हल्की हल्की लगने लगे, तब हम इसमें वन फिफ्थ टी स्पून हींग डाल देंगे और यहाँ पे मैं हाफ़ टी स्पून नमक भी डाल रही हूँ। वैसे इन बड़ों में नमक नहीं डाला जाता है, लेकिन हमारे घर पे ये बड़े बिना नमक के नहीं बनाए जाते हैं।
तो इसीलिए हम इसमें थोड़ा सा नमक ज़रूर डालते हैं। आप चाहें तो इनमें नमक ना डालें। और इधर मैंने बड़े डालने के लिए एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी में हम आधा चम्मच नमक भी डाल देंगे। पानी को तेज गर्म करके गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और इधर देखिए हमारी कढ़ाई में तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है और मैंने एक कटोरी में पानी रखा है। जब भी आप बड़े कढ़ाई में डालें तो थोड़ा सा पानी हाथ में लगाकर डालें तो इससे बड़ों का शेप भी अच्छा आता है और बड़ों को पानी में छोड़ना भी आसान हो जाता है। आपने जितना तेल रखा है उस हिसाब से जितने भी बड़े आपके कढ़ाई में आ जाएँ, आप उतने बड़े डाल सकते हैं। कढ़ाई में बड़ों को डालने के बाद में आपको करछी नहीं लगानी है, नहीं तो करछी पूरी तरह से चिपक जाती है। फॉक या फिर स्पून की हेल्प से बड़ों को धीरे धीरे हिलाना है। बड़े अपने आप से कढ़ाई छोड़ देते हैं, आपको उनके साथ कुछ भी ज़बरदस्ती नहीं करनी है। और कढ़ाई में बहुत ज़्यादा बड़े ना डालें, क्योंकि कढ़ाई में बड़ों को डालने के बाद में वो थोड़ा सा फूलते हैं तो उनको थोड़ा सा स्पेस चाहिए पड़ता है फूलने के लिए। जब लगे कि थोड़े थोड़े बड़े सिकने लगे हैं, तब हम उन्हें करछी से हिला सकते हैं। तो देखिए हमारे बड़े हल्के हल्के सिकने लगे हैं। शुरू में जब आप इन्हें कढ़ाई में डालें तो गैस की फ्लेम को फुल रखना है और उसके बाद में हमें इन्हें मीडियम गैस पर सेकना है। अगर आप इन्हें पूरी तरह से फुल गैस पर सेकेंगे तो ये ऊपर से तो लाल हो जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। तो सेकते वक्त हमें पेशेंस रखना है और ध्यान रखना है कि ये अंदर से भी अच्छे से सिक जाएँ। और बड़ों को हमें गोल्डन होने तक सेकना है। तो देखिए हमारे बड़े कितने अच्छे से गोल्डन हो गए हैं। थोड़ा डार्क ही सेकें, क्योंकि जब आप इन्हें पानी में डालेंगे ना तो इनका कलर वैसे ही लाइट हो जाएगा। आप चाहें तो कढ़ाई से निकालने के बाद आप तुरंत ही इन्हें गर्म पानी में डाल सकते हैं, उससे भी ये बड़े बहुत अच्छे फूल जाते हैं। लेकिन मैं पहले पूरे बड़े बनाकर रख लूँगी, उसके बाद मैं इन्हें पानी में डालूँगी, क्योंकि मुझे इन बड़ों को आज यूज़ नहीं करना है, मैं इन बड़ों को कल यूज़ करूँगी। अगर आप इन बड़ों को सूखे ही खाना चाहते हैं तो पेस्ट में थोड़ा सा हरा धनिया, हरी मिर्ची डाल लें, उससे भी ये बड़े बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और नमक की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दें। तो देखिए हमारे सारे बड़े बन के तैयार हो गए हैं। अब हमने जो पानी बना के रखा था, मैं चलिए आपको उसमें बड़े डाल के दिखाती हूँ, ये कितने ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएँगे और कितने स्पंजी भी हो जाएँगे। तो मैं थोड़े से बड़े पानी में डाल रही हूँ, क्योंकि मेरा बेटा जिद कर रहा था कि उसको आज ही ये बड़े खाने हैं। मेरे यहाँ हमेशा ही ऐसा होता है, मैं जब भी कोई डिश बनाती हूँ, मैं उसका पूरा वीडियो शूट भी नहीं कर पाती हूँ और मेरे बच्चे जिद करने लगते हैं कि उनको ये खाना है, क्योंकि वो चीज़ होती ही इतनी टेस्टी है। तो देखिए हमारे बड़ों का कलर चेंज हो गया है। अब बड़ों को इस तरह से दबाएँगे, देखिए जिस तरह से मैं दबा रही हूँ दोनों हथेली मिलाकर, हमें इनका पानी निकालना है, लेकिन हम इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं दबाएँगे, क्योंकि अगर आप इन्हें बहुत ज़्यादा दबाएँगे तो ये टूट भी जाते हैं। तो चलिए मैं आपको कांजी दिखाती हूँ। कांजी को रखे हुए लगभग 24 घंटे हो गए हैं और पानी में थोड़ी-थोड़ी खटास भी आ गई है।
पानी अभी बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं हुआ है, लेकिन मेरे यहाँ पर ज़्यादा रखा हुआ पानी नहीं पीते हैं, तो इसीलिए मुझे ये पानी आज ही यूज़ करना है। 24 घंटे के बाद मैं ये पानी को यूज़ कर लेती हूँ। आपको जितने भी बड़े सर्व करने हैं उस हिसाब से पानी एक बाउल में निकाल लें। उसमें हम डालेंगे थोड़े से पुदीने के पत्ते। पुदीने के पत्तों को हमें हाथ से तोड़कर डालना है, चाकू से काट कर पत्तों को ना डालें। साथ ही में आप चाहें तो इसमें तीखी वाली जो बेसन की बूंदी आती है वो भी डाल सकते हैं। पानी में मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा काला नमक पानी में अभी डाल दिया है। और जो हमने बड़े निचोड़ कर रखे थे वो बड़े मैं इसमें डाल रही हूँ। बड़ों को पानी में डालने के बाद में थोड़ा सा चलाएंगे जिससे कि पानी बड़ों में अच्छे से चला जाए। तो देखिए, देखने में दिख रहे हैं ना कितने टेस्टी हैं। तो चलिए मैं आपको एक बड़ा तोड़कर दिखाती हूँ कि ये अंदर से भी कितने सॉफ्ट हैं और अच्छे से सिक भी चुके हैं। तो देखिए अंदर से दिख रहे हैं ना कितने स्पंजी हैं और कितने सॉफ्ट हैं। और आप यकीन मानिए ये कांजी वड़े बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे और एक ही दिन में मेरे पूरे बड़े ख़त्म हो गए थे। अभी मुझे होली के लिए तो ये दोबारा से बनाने पड़ेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको आज की हमारी कांजी वड़े की रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। और आपने अगर आज तक कभी भी कांजी वड़े नहीं बनाए हैं तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और मैसेज करके ये भी बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ऐसी ही नई नई वीडियो मैं मेरे चैनल पर लेकर आती रहती हूँ, जिसके लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। तो कल मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।